नमस्कार दोस्तों आज हम लोग खेती के जो ड्रेगन प्रूट की हम लोग फार्मिंग करते हैं उसमें कम खर्च में ज्यादा मुनाफ़ा कैसे लें उसी के बारे में बात करेंगे कि हम अपना थोड़ा सा तरीका बदलेंगे खेती का तो जो हम ड्रेगन प्रूट की खेती अ उसको हम ठाइली सिस्टम में कि को थोड़ी सी कोशिस किये है तो उसमें घ्राइदा हुआ है उसमें आप सब को यही सेयर करना चाहते हैं लगाते हैं उसकी जो पॉल से तोी होती है कि 2000 से पूढ़े से जादा नहीं लगा पाएंगे एक एकड़ में तो और जो ट्रैली सिस्टम है उसमें हम क्या कर सकते हैं कि पोल से पूल की दूरी हम 10 फुट रख सकते हैं और उसमें 18 से 22 पूढ़े हम बीच में लगा सकते हैं जो कि आप देख सकते हैं ऐसे लगाना है इसम सकते हैं आराम से कोई दिख्कत वाली बात नहीं और में श्या-वाली से तो सोचिए कि हमारी जो पैदावार है कितनी होगी और लागती भी इसमें बहुत कम आएगी दोस्तों और उसके बाद यह जो आप बांस देख रहे हैं जो बांस लगा हुआ यह तीन महिने बाद चार महिने बाद जब यह रिंग की हाइट पर आजाएगा तो यह जो पोल लगा हुआ आप देख रहे हैं इसके उपर सेम हम सपोर्ट के लिए जैसे हम रिंग लगाते हैं उपर यह टायर लगाते हैं दोस्तों वैसे ही हम इसमें जियाई पाईप लगा देंगे उपर दोनों साइड में और यह उस पर असानी से सपोर्ट के लिए और करके पूरा असानी से इस पर ग्रोव करेगा तो इसमें देखिए हमारा बहुत कम खर्चाया पोल के हिसाब से और प्लांट भी इसमें हमारा 2000 के बचाये 6000 लगें तो जब फ्रूटिंग आएगी तो आप समझ सकते हैं कि कि इसमें कई गुना हमारा होगा और लागत भी आप देख सकते हैं कितनी ये बहुत कम आयी है, तो हमारे साफ से यह स्मार्ट तरीका सभी किसान भाई अपने खेत में जरूर ट्रैल करें और बहुत अच्छा हम सब का ही फायदा होगा और लगाने का यही है सिस्टम कि पोल से पूल की दूरी जो है दस पुट कर सकते हैं बीच में उसके हम 18-22 पोधे अराम से लगा सकते है तो आप जरूर इसको अपने फार्म में यह तरीका चाहे थोड़ा सा ही करके देखिए जरूर देखिए दोस्तों वीडियो अच्छे लगी है तो लाइक शेयर और चैनल पर नए है तो सस्क्राइब जरूर कीजिए मिलते हैं कोई नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ त तक के लिए नमस्कार